सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Calculator Lock App आपके फ़ोन में ओपन नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे फिक्स करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि Calculator Lock App आपके फ़ोन में नहीं चल रही है तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको सबसे पहले देखते हो यहाँ पर दो तीन स्टेप्स है जिसकी मदद से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर पाएंगे। तो सबसे पहले तो गाइस क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन को चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन को जो है प्रॉपरली इंटरनेट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ये सबसे पहले आपको चेक कर लेना है। उसके बाद गाइस क्या करना होगा, आपको जो है Calculator Lock App का अपडेट चेक कर लेना है। तो उसके लिए गाइस क्या करना होगा, आपको जाना होगा अपने फ़ोन के प्ले स्टोर के अंदर। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर आपको जो Calculator Hide App जो भी आपके फ़ोन में इंस्टॉल है उसे यहाँ पर प्ले स्टोर पे सर्च करना है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो उसका जो अपडेट आया है कि नहीं आया है, ये यहाँ पर आप जो है चेक कर सकते हो। तो देख सकते हो फिलहाल मेरी एप्लीकेशन के अंदर कोई भी अपडेट नहीं आया हुआ, यहाँ पर ओपन लिखा हुआ है। अगर एप्लीकेशन के अंदर अपडेट आया हुआ होगा तो यहाँ पर ओपन की जगह अपडेट लिखा हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिए और आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो फिक्स हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। अगर एप्लीकेशन के अंदर अपडेट नहीं आया हुआ या फिर आया हुआ है तो उसे अपडेट करने के बाद भी अगर आपके फ़ोन में जो है ये प्रॉब्लम आ रही है, एप्लीकेशन नहीं खुल रही है, तो गाइस क्या करना होगा, जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग के अंदर। और गाइस फ़ोन की सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा ऐप्स वाला। तो देख सकते हो यहाँ पर एक ऐप्स वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। और गाइस जैसे ही ऐप्स ऐप्स को हम क्लिक करेंगे ऐप्स के ऊपर, उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज ऐप्स। तो यहाँ पर क्या करना होगा, मैनेज ऐप्स के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। और गाइस जैसे ही आप मैनेज ऐप्स के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर गाइस आपके फ़ोन में जितनी भी एप्लीकेशन रहेगी वो सभी आपके सामने आ जाएगी। तो यहाँ पर क्या करना होगा गाइस, Calculator Lock App को आपको यहाँ से ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हो Calculator Lock App आ चुकी है, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। और गाइस यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे Calculator Lock App के ऊपर, अब गाइस यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर डेटा। तो यहाँ पर क्लियर डेटा के ऊपर आपको क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर क्लियर कैच कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर फिर से एक बार क्लियर डेटा के ऊपर क्लिक करके यहाँ से इसका डिलीट और डेटा के ऊपर आपको क्लिक करके इसका जो डेटा है वो यहाँ से डिलीट कर लेना है, क्लियर कर लेना है। गाइस Calculator Lock App का डेटा क्लियर करने के बाद यहाँ पर आपका जो अकाउंट लॉगिंग रहेगा वो भी यहाँ से जो है लॉग आउट हो जाएगा। उसके बाद फिर से आपको अपना अकाउंट जो है लॉगिंग करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आपकी जो प्रॉब्लम रहेगी वो हंड्रेड परसेंट फिक्स हो जाएगी। जैसे ही आप डेटा क्लियर करोगे उसके बाद यहाँ पर आपकी जो एप्लीकेशन रहेगी वो ओपन होना स्टार्ट हो जाएगी। मतलब यहाँ पर एप्लीकेशन ईजिली यहाँ पर आप ओपन कर पाएंगे, क्योंकि गाइस डेटा क्लियर करने के बाद जो भी प्रॉब्लम रहती है वो ईजिली यहाँ पर आपको जो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाती है। तो देख सकते हो हमारी जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर ओपन हो चुकी है।
तो इस तरह से गाइज अगर आपके फ़ोन के अंदर भी जो है यहाँ पर calculator hide application open नहीं हो रही है तो इस प्रॉब्लम को आप इस तरह से जो है फिक्स कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।